तो कासी में, अयुद्या में, मत्रा में, जितनी भी मस्जिद हैं, उनको तुडबाद हो, हम यहाँ पर रहते हैं, हमारा घर है, बाहर से लोग आके यहाँ पर नमास बढ़ेंगे, कोई बर्दास केले, कोई बर्दास नहीं करेगा, तो मुसल्मानों ने क्या क्या पेड के पर नियोजिन को सबसे पहले अपना है, तो आपके घर्व में जो छोटी जगह है, उसमें आप ओवर कर देते हो, बहुत सारे बच्चे रखना, दो भी भी, तीन भी भी रखना नमश्कार दोस्तों, मैं रिशाब पटिल, हॉकफीड नियूस से स्वागत करता हूँ आपका, जो है, हमने जाना कि मतला जो सेक्टर 29 में, और सेक्टर 37 और 47 में, जो ओपन में नमाज पढ़ी जा रही है, तो वो कितनी हद तक सही है, यह हम आप लोगों से जानेगे, कि आ कहना है, जी मेरा तो यही कहना है, कि सड़क रोक करके आप अपने धर्म को किसी पर ठोप रहे हैं, तो तो गलत है, आप अपने धर्म को मानिये, हर आदमी का अपना अधिकार, मौली का अधिकार, वो अपने धर्म की चाहिए जैसे पालना कर सकता है, अपने वर्किंग आर् है उसमें आप ओवर्ल कर देते हो ना बहुत सारे बच्चे रखना दो भीवी तीन भीवी रखना ठीक पुराने जमाने राजा मारजाओं के रखते थे पर राजा मारजाओं को बजट होता था एक आम आदमी को दो बच्चे पालने स्कूल की फीज भरना रोज शाम को सब्जी भाजी लेकर घर जाना सुबह मीटर शुरू होता है सुबह उठते ही सबस्वाले दूद से ताम आदमी की जीवन में कठना यह इतनी है कि वह कमात दोले पहले उसके लिए परियाप सड़क रोकना बैठ जाना उसके लिए सिंपल स जरा समिस कर देते हैं रास्ता तो आपका एक किलोमेटर से लंबा यूटल लगाना पड़ता है पैट्रोल कभाव सो रुपे लिटर के उपर जा चुगा है ताम आदमी कैसे परवड़े गऊं यह चीज और थी लोगों का यह भी कहना था कि जो है आप सो रुपय का पैट्र मंदिर कितने जतने घुड़ाह correcte मुसल्मान का लोग हो है Kensington उसमाय परसेंट हैं हर जगा मस्जीत है हर जगा मस्जीत है खूब हो आप सुबावी पड़ सकते सामे कोई भी चीज वो कानुन सबके लागू होता है जो हम है किसी भी इंसान को प्रोबलम होती है वो चीज गल्त है वह नहीं कर रहा है चाहते हैं यह हमारे भी खत्र साम ने बोला है कि खुले में बढ़ां नहीं करिशाएगी भैं हमारी सारकार नहीं करें हम तो चाहिए नहीं कोई नहीं करी जाएगे आं कि लोगों नहीं बचे Woah लटकिया गूंती है society area है महां पर कौन पढ़लन देगा कोई मुसलमान नहीं रहता हम यहां पर रहते हमारा गरते हमारा घर हे बाहर से लोग आकर नवास करेंगे कोई परदास करेंगे कोई परदास गर में बैट गुर साथ में दिन भी पढ़ लो अन्य तो तुम्हारी मस्जित तुमने पर्मिशन ले रहा है कि गॉवर्मिन से तुमने बना रहा है वहां पर जाके पढ़े हो बारी बारी से बढ़ लो तकलीफ तो जेल नहीं पढ़ती है नहीं दूसरे को भी तो नहीं होनी सब्सक्राइब है Treasure है scripture है मस्जीट के अंदर हमें हमें तो कोई एक थो तकलीफ हो रहे हूं हम क्यूं पढ़ने दे हम अपने मंदीर जाते हैं मन्दीर में रहते हैं हम से हमसे जाते हैं नहीं हो रहते हैंbon के लिट तो गया अधाय मडिर में पर नहीं वो गलत है मैं तो यही मानता हूँ भीया आपका क्या कहना है मैं परिवी नवाई की बातों से बिल्कुल सहमत हूँ मैं यह कहना चाहता हूँ कि अगर तुम नमाज खुले में बढ़ सकते हो तो फिर मस्जिद बनाने का क्या फाइदा अब तो में बाबरी मस्जिद पर सरकार करता रही है अब लोग बोल रहे हैं अब मीडियम हम देखते रहते हमारे योगी जी हमें उन्होंने बहुत सी जगा भी नाम चेंज किया है जगा होगा अब लोग परेशान है उनके सीधी बात सामें बोलूंके दर्दा नाम क्यों चेंज कर दिए यह नाम तो पहले पहले थे जो पहले थे रखे जा रहे हैं चेंज नहीं किये पर लोगों की इंडियन मुसलिम है जो इनका तिवार होता है कि लिए कुछ नहीं होता हमारी दिवाली है ना एक महीने पहले टीवी पर आना लग जाता है पटा के मत फोड़ो यार जब नहीं साल अभी कितने दिन है अभी नियुएर के कितने दिन बारदेरा दिन है उस दिन पूरे मुल्क बटाके फोड़ों गया जब कोई मुवी देख को नहीं जैसे की एक्टर मतलब कौन से पर वह गया अमीर नहीं गया यह दिवाली हो लिए पर अपना घ्यान पेलेंगे और जब इद आओगी जब बक्रे काटे जाएंगे अब लेटेस्ट में पोस्ट थी मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा बड़ी एक्टर से उसने सोचल मीडिया पर डाली होई ती वो डालती है मतलब ऐसे डाल रही हो दिवाली के लिए मतलब पटा के मत फोड़ो यह और उसकी पोस्ट कुछ दिनों बाद इसकी पोस्ट इंस्ट्रग्राम पर अप्लोड होती है चिकन ले रखा तो उसने हाथ में चिकन दिखा रही हो मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा किसी का जी ठीक है तो भाईया का यह खहना था वैसे आप इस बास से कितने सहमत है जो भाई मैं परवीन गुजर की बात से फूरा सहमत हूं देको बात ऐसी भाई मैं जहां रहता था हूं आप पर ने एक जगाती पेड़ था वहां पर ठीक है मगले मजजिद बनाओं के तरी तर के तो वह भाई के कुछ बंदों ने अधर वहारे जाओं के तो तोड़ दिया उसके कुस्टम बाद इसको स्कुस्टम बाद वहां चीज स्टार्ट कर दी गवर्मेंट कहां घए रहा भाई हमारे और अन्मे बोला मत करो चीज फिर भी पर दिल्ली में एक फिलाइवर है उसके उपर मजार बन रही है अब बोलते मजार पहले सी बन रही थी और भाई जब फिलाइवर बना रहे हैं कि हवाम उठा कर फिलाइवर को पर रख दियू फिलाइवर कितना पुराण हो सकते सब्सक्राइवर क्या मतलब होता है रस्ता बंदन हो तो अभी अब जाओ गए चटापूर साइड जाओगे हम बड़े होगे वहां कुछ भी नहीं था पेड़ा की करगा जो भाई बता रहे हैं भाई की बात बताऊंगा वहां कुछ दिन में देखते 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 पहले द अब चट्वां टॉटा वां पेटे चाले के मां पीर पूझा रहा हुगा कोई नहीं हो ने क्रेंद पलड़ा मंडिर बना धे लोग उसकटे पहल उठाते हैं तुम यहां क्यूंड़ दर्म पर सवाल उठाए जाते कोई हमारी कोई कपड़े पहन लेता है मतलब अब योगी नमाज पड़ाने पांड़िए तो यह था बाकि यह है कि जैसे जो भी विक्ति देख रहे हैं या जो भी खुले में नमाज पढ़ी जा रही थे लेता गलत का साथ प्लिक्षर सॉय उसके साथ घड़े हैं सब उठाते मैंने जाद तक देखा हैं बड़े हो गए हैं मेरे 22 साल एज हो रही है जाद तक हम देखते हैं जब पास मुसल्मान बैटके नमाज पढ़ने लगते हैं पास से दस से बारा बारा से पचास हो जाते हैं और कुछ दिन में ही दीरे-दीरे वहां पे अब लोग जागरुक हो रहे हैं सोचल मीडिया के बज़े सा पता लग रहा है नहीं तो इतनी मस्जीद फैले इतनी मस्जीद बन चुकिए गुडगाओं के अंडर बहुत है अरे लोग बोलते हैं कि मस्जीद नहीं है हम पास जगानी है कि नमाज पढ़ सके यह बिल्कुल ग मंदर हैं उतके हमारे जो यह कहना है कि घर सब कर सकता है बगवान सब दर होता है दिल में होता है मन में होता है बात आती है लोग अलजा रहे हैं इंसान कर भी सकते हैं पस कुछ होते थे न अपने समाज में कुछ गंदिकी होती हो गंदिकी उसका फायदा उठाती हो उनके साथ सथ वह वाली बात है नहीं तो इनसान अपने सब ने बात की जो उनको खदेड़ा दो हमने इनसे भाइया से जाना जो की मतलब बिल्कुल भी सहमत नहीं थे यह जो चीजें चल रही है जो है और जो भी चीजें हैं आम लोगों से बात करी उन्होंने बताया कि कैसे इन चीजों में सुधार किया जा सकता है और जो भी चीजें खुले में नमाज पढ़ना कुल मिलाके सही नहीं है उनका ये भी कहना है कि हम भी तो मंदरों में जो है जाते हैं अपने मंदर हमारे स्थाले हैं मंदरों में जाते हैं हम घर में पूजा करते हैं और जो पतेल हॉक्फिल्ड न्यूस धन्यबाद